दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं botanical garden versus dark view explorer के बीच जो खेला जाएगा विंसी प्रीमियर लीग का मैच। गाइस मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो। यस, आपको मालूम है ना टी टेन फॉर्मेट में ही खेला जाएगा। ये थर्ड सीजन होने वाला है, दो सीजन हो चुका है, तो क्या कुछ प्लेयर्स के रिकॉर्ड थे। एंड मैं एक चीज़ शुरू में बताना चाहूँगा, दोनों टीम है ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, स्पेशली बीजीआर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। लास्ट ईयर लास्ट सीजन जो हुआ था, ईयर तो नहीं बोल सकते, दो सीजन था लास्ट ईयर में, तो उसमें इनका परफॉर्मेंस अच्छा था लास्ट सीजन में, बट ये टीम अब कंप्लीटली डिफरेंट है। इनका बैटिंग ऑर्डर आपको समझना पड़ेगा, कौन कहाँ पे खेलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। साथ ही साथ DVE जो अपना ऑलमोस्ट कोर टीम पकड़ के रखा है, एक आधा ना मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन को लाया है जो इनका टॉप ऑर्डर जो है ना उनको और ज़्यादा सपोर्ट देंगे। हम लोग डिस्कस करेंगे दोनों ही टीम के बारे में, आप मेक श्योर करना कि पूरा वीडियो अंत तक देखो। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स भी आपको मिलेगा, मिलेगा आपको analysis सेक्शन, फिर कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना। पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन ऑन कर लो। रीजन क्या है, बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है women's T twenty county championship बोल के इंग्लैंड में जो खेला जाएगा उसका कवरेज, और कवरेज मिलेगा आपको जो जर्मनी टी टेन होंगे। तो सभी डोमेस्टिक एंड यस इंटरनेशनल सभी मैचेस की कवरेज, एक्सक्लूसिव कवरेज आपको इस चैनल में मिलते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। ये मैच अब तक dream11 में ग्यारह बजे से स्टार्ट होगा, लिस्टेड है तो लेट्स सी क्या होता है। बट हाँ, ग्यारह बजे अगर मैच स्टार्ट होता है तो उसके आगे मतलब पंद्रह मिनट आगे दस पैंतालीस के अंदर फाइनल अपडेट जितने भी होते हैं ना, toss updates, official lineups lineups update, सब कुछ अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। नो डाउट मैं यहाँ पे आपको प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से ही डिस्कस करने वाला हूँ। स्टिल ऑफिशियल लाइनअप आपको अवेलेबल करवा दूंगा मैं कहाँ पे, टेलीग्राम पे, एंड फाइनल अपडेट भी टेलीग्राम पे आएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर जाओगे तो एक ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, सिंपली लिंक में प्रेस करके आपको रिडायरेक्ट करना है टेलीग्राम पे। स्टिल अगर लिंक, लिंक काम नहीं किया, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है लिंक काम करने का, स्टिल अगर काम नहीं किया तो आप क्या करोगे, at the rate team F D F जो यूजर नेम है ना वो टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर सकते हो। कुछ पंद्रह हज़ार तीन सौ के करीब सब्सक्राइबर वाला ये चैनल मिलेगा। फिलहाल तीन सौ चार सौ करीब सब्सक्राइबर बचे हुए हैं, यहाँ पे आप ज्वाइन हो जाना, फाइनल अपडेट आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे, ठीक है। मैं चलता हूँ analysis सेक्शन में, आप वीडियो लाइक करके स्टार्ट करो। मोटिवेशन, मोटिफिकेशन नहीं होता है, हाँ मोटिवेशन, मोटिवेशन अगर बढ़ेगा तो और बेटर टीम भी आपके पास आएंगे। आप लाइक करके स्टार्ट करना। बीजीआर की तरफ मैं स्टार्ट करता हूँ। इनसे अर्नल थॉमस जो एक बेसिकली टू डाउन और वन डाउन बैट्समैन है, अब बिकॉज ओपनर है नहीं इनके पास, तो आई थिंक ये सबसे अच्छा चॉइस है एज अ ओपनर इस टीम के लिए, ठीक है। राइट मीडियम बॉलिंग करा लेते हैं पार्ट टाइम, बट रिसेंटली ज़्यादा बॉलिंग करा नहीं रहा है। आई डोंट थिंक कि इस टीम को इम्पोर्ट मतलब कुछ ज़रूरी है ऐसे बॉलर्स का, बिकॉज इनके पास ना बहुत ज़्यादा बॉलिंग एनर्जी है इनके बॉलिंग में, मतलब बहुत ज़्यादा बॉलर्स भरे हुए। बीस मैच सोलह इनिंग्स अब तक एक सौ तिरासी रन, दो सीजन में इन्होंने एक ज़्यादा बड़ा स्कोर किया नहीं, मतलब वही 10-12 रन का प्लेयर है, मतलब लगा बैट में तो बाउंड्री के बाहर जाएगा, जब पावर प्ले खुलेगा तो आउट हो जाएगा, ऐसे टाइप के प्लेयर है, ठीक है। वैन हार्पर सत्रह मैच बारह इनिंग्स एक सौ साठ, अगर देखोगे दोनों में कंपेयर करोगे ना, इन्होंने सोलह इनिंग्स में एक सौ तिरासी, इन्होंने बारह इनिंग्स में एक सौ साठ। और ना वैन हार्पर एक आइडियली टू डाउन बैट्समैन है, ये अपना मतलब 90 percent matches as a two down batsman खेला, बट स्टिल आई थिंक इस टीम के लिए two down most probably Kesrick Williams खेलेंगे, तो वैन हार्पर मोस्ट प्रोबेबली आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, राइट हैंडेड बैट्समैन है। और अर्नेल थॉमस भी right handed batsman, right medium bowling करा लेता है पार्ट टाइम, ठीक है। Kieron Cottoy left handed batsman, मैं ना आपको इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड दिखाऊंगा, ज़बरदस्त खेला था इन्होंने, मतलब इनका शायद लाइफ का नहीं, बट इस जो टी टेन है इसमें इनका बेस्ट इनिंग्स भी था वो हेड टू हेड में, मैं आऊँगा उसमें। फिलहाल Kieron Cottoy leg spin bowling करा लेता है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, इक्कीस मैच सत्रह इनिंग्स one hundred ninety one run, दस ओवर डालते हैं, दो विकेट। देखो ज़्यादा बॉलिंग कराता नहीं है, इस टीम के पास बहुत सारे बॉलर है, बट स्टिल बॉलिंग करा लेगा, बिकॉज रिसेंटली ना आपको याद है ना कुछ दिन आगे सुपर फिफ्टी कब हुआ था वेस्ट इंडीज़ वाला, उसमें ना कॉटोय बहुत अच्छे फॉर्म में थे, विद बैट इवन बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दे रहे थे, तो ये ज़बरदस्त आपके लिए differential captain vice captain pick होने वाले इस मैच में, ऐसा मुझे लग रहा है। स्मॉल लीग में शायद ना बनाओ बिकॉज बहुत हिट एंड मिस है, स्टिल मैं प्रेफर करूंगा आप एक आधा मिनी जेल में जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन बना लेना। Kesrick William right handed batsman, right hand medium करते, दस मैच सात ही इनिंग्स है, केवल नाइन्टी सिक्स रन है, बट सत्रह ओवर है दस मैच में, मतलब ऑब्वियसली ओवर कंप्लीट कराएगा, कैप्टनसी भी करेगा, बट आठ विकेट है यार, आठ विकेट है मतलब दस मैच में आठ विकेट है, हर मैच में विकेट है नहीं, बट स्टिल हम लोग को ले सकते हैं इनको, एंड बिकॉज क्रेडिट इश्यूज नहीं करेगा तो आप इनको ले लेना अपनी टीम में। डोनाल्ड एल्सपेस लास्ट सीजन इनका अच्छा था, ग्यारह मैच में सात विकेट निकाले थे, forty eight run पंद्रह ओवर। गाइस लास्ट सीजन जो था ना ये टीम बहुत अच्छा खेला था, उसका सबसे बड़ा रीजन मेरा मानो तो वो था एच शैलो का टॉप ऑर्डर में बैटिंग, जो इस सीज़न में सर्विस अवेलेबल नहीं है इनके पास, जो इनको तंग करेगा, नो डाउट तंग करेगा। इस शैलो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे थे लास्ट सीजन, बट इस सीजन में है नहीं, इस इस टीम के लिए है नहीं गाइस। ग्यारह मैच सात इनिंग्स में forty eight run, Donald Despaigne hard hitter है, मतलब लगा तो लगा वरना गया ऐसे टाइप के, बट हाँ बॉलिंग से अच्छा खासा विकेट ले लेते हैं, right hand batsman, right hand medium. W Samuel आठ मैच दो इनिंग्स केवल बैटिंग मिला, बहुत नीचे खेलते, सत्ताईस रन पाँच ओवर में जीरो विकेट, ज़्यादा ओवर कराता भी नहीं है, मतलब कभी कभार ले, मतलब बहुत ही ज़्यादा मार खाने से कोई बॉलर्स अगर टीम में अगर सभी बॉलर पे पिटाई चल रहा है तब बॉलिंग मिलता है, अदरवाइज मत लेना। किमाली विलियम्स जो जरूर से खेलने वाले इस मैच में, बीस मैच में तीस ओवर है इनका और बारह विकेट है। स्पेशली लास्ट सीजन इनका ज़्यादा अच्छा था, उसका आगे वाला सीजन मतलब जो फर्स्ट सीजन था ना उसमें इनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, बट लास्ट सीजन में किमाली विलियम्स ऑलमोस्ट लास्ट के पाँच मैच से पाँच में से ना चार मैच में ये विकेट निकाला, एक विकेट। तो बॉलिंग फर्स्ट मेरी टीम का मस्ट पिक, बिकॉज आपको डेथ भी करते हुए दिख सकते हैं गाइस कौन, Kimali Williams. R Lewis right handed batsman, छः मैच पाँच इनिंग्स केवल तीस रन, टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड खराब है गाइस, टी ट्वेंटी में पाँच इनिंग्स में तीस रन, तो टी टेन में और मुश्किल होगा। नीचे खेलेंगे जेड प्रोविडेंस, इस टीम का पक, मेंबर होने वाला है। फर्स्ट मैच में लेग स्पिन बॉलिंग करा लेता है, ग्यारह मैच में बारह ओवर भी है इनका, सात विकेट है, तो बॉलिंग कराता है, ऐसा नहीं नहीं कराता है, बट हर मैच में ओवर कंप्लीट नहीं कराता है, ये एक दिक्कत होगा आपको जेड प्रोविडेंस के साथ। बाकी आपको मुझे लगता है जो गाइस शायद नीचे बैठेंगे कौन, मैं आपको बता दूंगा। हाँ, ये दो टॉप में खेलेगा, वन टू हो गया। तीसरा होगा कैरन कॉटो जो वन डाउन खेलेगा। चौथा हो गया केस्टिक विलियम्स जो टू डाउन खेलेगा। अब हो सकता है वैन हेरपर को नीचे भेजे, बट लॉजिकली वैन हेरपर को ऊपर ही खेलना चाहिए। टॉप के फोर, फिर पाँच और guys three down hard hitter Donald Despaigne, फिर फोर्थ डाउन होगा मतलब छः नंबर प्लेयर होगा डब्ल्यू सैमुअल, सातवां होगा किमाली विलियम्स, आठवां आर लुइस। ज़्यादा कुछ इफेक्टिव नहीं है बट हो सकता है टीम इनको अपनी टीम में खिलाए बिकॉज इनके पास ज़्यादा क्वालिटी बैट्समैन है नहीं। आठ, ठीक है, हो गया। नौ जेड प्रोविडेंस जरूर खेलेगा। दस गाइस जहिल वॉल्टर, डी कॉटल और जे सैमुअल से कोई कोई खेलेंगे। गाइस यहाँ से ईटन गिब्सन गिब्सन का मुझे रिकॉर्ड फिलहाल अवेलेबल है नहीं, बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ से मुझे कोई भी खास नहीं लगा अगर आप देखते हो कॉटल, वॉल्टर्स, बिकॉज वॉल्टर्स अगर देखते हो नाम तो अच्छा खासा लग रहा है आपको, left handed batsman, right arm medium करा लेता है, बट अठारह मैच में केवल दस इनिंग्स बैटिंग मिला इनका, बीस रन, बहुत बहुत नीचे, मतलब काम का ही नहीं है। आर लुइस टी ट्वेंटी में ही रिकॉर्ड इन तक इतना खराब है इनका, तो टी टेन में और दिक्कत होने वाला है। डी कॉटल है एक जो right handed batsman, right arm off spin, एक आधा मैचेस खेला, दो मैच खेला इनफैक्ट, वहाँ पे इन्होंने एक इनिंग्स में दो रन, पाँच ओवर, एक विकेट, बट ये क्या है टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है, टी टेन एक्सपीरियंस है नहीं। तो ये कुछ प्लेयर्स है जिनको आप आई डोंट थिंक कि डिफरेंशियल भी अपनी टीम में ट्राई करना है। मैं एक चीज़ आपको अच्छे से बताना चाहूँगा और आप अच्छे से सुन लेना, वो क्या है, vincy premier league खेल रहे हो और सैन लूसिया टी टेन खेल रहे हो, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है ना उनको आई थिंक आप ज़्यादा ड्रॉप मत करना, रोटेट कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ, बट आप ड्रॉप मत करना जो इंपॉर्टेंट और बड़े प्लेयर्स है, आइदर वो बैटिंग वरना वो बॉलिंग से पॉइंट देते हुए दिखेंगे आपको। बिकॉज अगर आप ध्यान से देखते हो इनके पास कॉटोय हो गया, कैस्टिक विलियम्स हो गया, डोनाल्ड एल्सपेच हो गया, ये कुछ ना कुछ करते हुए दिखेंगे। आइदर ऐसे पोजीशन में फील्डिंग करेंगे डोनाल्ड एल्सपेच जैसे प्लेयर जहाँ पे कैच आए, अदरवाइज कैस्टिक विलियम्स भी बैटिंग से मार सकता है, कॉटोय बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो ऐसे प्लेयर्स को आप रोटेट मत करो। जो गाइस आई थिंक थोड़े मतलब न्यू प्लेयर्स है उनके साथ आप रोटेशन यूज़ कर सकते हो, जेल का बता रहा हूँ, ठीक है। वीडियो पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए गाइस आप नोटिफिकेशन ऑन कर लो एंड टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन हो जाना आफ्टर टॉस अपडेट्स के लिए। DVE अगर हम लोग देखते हैं ना, आई थिंक सबसे अच्छा प्योर ओपनिंग जो है ना गाइस और टॉप के थ्री वो होने वाले हैं इनके, बट अगर टॉप का थ्री अगर ये टीम विन करने का मन हुआ तभी ये टॉप के थ्री में रहेंगे, अदरवाइज शायद ये टॉप के थ्री में ना खिलाए अपने ये मेन थी तीन प्लेयर को। शैमन हुपर जो लास्ट सीजन में ज़्यादा अच्छा नहीं खेला था बट फर्स्ट सीजन में बहुत अच्छा खेला था, सेकंड हाईएस्ट स्कोरर भी था डी ग्रेव्स के साथ, बट लास्ट सीजन में थोड़े ऑफ गया था ये कंपेयर टू फर्स्ट सीजन। अठारह में सोलह इनिंग्स, दो सौ चौरासी रन, बीस का एवरेज है इनका, छब्बीस ओवर डालते हुए आठ विकेट, जबरदस्त का इस प्लेयर है। एंड अगर ओपनिंग करता है ना, स्पेशली मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, शैमन ऊपर हाई परसेंटेज शॉट्स खेलते हैं, आई I mean mean, जहाँ पे रिस्क ना हो बट ज़्यादा रन कर सकते हैं, लाइक अलोंग द ग्राउंड ये शॉट्स बहुत ज़्यादा खेलते हैं और गैप मतलब वो होते हैं ना बुद्धिमान वाले प्लेयर, वो ऐसे हुए गए शैमन ऊपर, वो हकाओ आके घुमाने वाले प्लेयर जो आप वेस्ट इंडीज़ में देखोगे ऐसा नहीं है शैमन ऊपर। तो ये ऑलमोस्ट हर मैच में आपको कुछ ना कुछ करते हुए दिखेंगे बैटिंग बॉलिंग से, बट एक चीज़ तो है गाइस, इनको बैटिंग आना तो पड़ेगा, मतलब टॉप ऑर्डर में नहीं खेलेगा तो दिक्कत होने वाला है शैमन ऊपर को, स्पेशली नीचे आई डोंट थिंक ये ज़्यादा कैपेबल है बिकॉज बहुत बड़े मतलब ये अपने लुक से बहुत बड़े शरे नहीं है, मतलब लंबे लंबे कद का नहीं है, तो बड़े हिट्स भी ये कम लगाते हैं, बट बहुत दिमाग से खेलते हैं गाइस। डी ग्रिप्स ये एक गाइस ताकतवर प्लेयर है जो अठारह मैच में सत्रह इनिंग्स तीन रन, तेईस का एवरेज है, तैंतीस ओवर डाल रहे हैं, चौदह विकेट। टीम इनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। एंड गाइस टीम अपनों आपको देखोगे ज़्यादातर मैचेस में ये अपना बैटिंग टॉप ऑर्डर में, टॉप थ्री में तो टू हंड्रेड परसेंट शायद ओपनिंग ही करे इस मैच में, तो मुझे लगता है ओपनिंग ही करेंगे। साथ ही साथ आपको दो भी ओवर करते हुए दिखेंगे। तो default captain option Lindo James one down रख लेना, एक्सपीरियंस प्लेयर है, अठारह मैच सत्रह इनिंग्स दो सौ इक्कीस रन, बहुत खास सत्रह का एवरेज है, बहुत खास है नहीं, बट स्टिल टी टेन के हिसाब से आप रख सकते हो। तेरह ओवर सात विकेट, कभी कभार बॉलिंग करा लेता है। अब देखो कब बॉलिंग कराएगा। अब ये जब प्लेइंग इलेवन निकलता है ना, इनके सामने अगर वीक ही ऑप्शन रहा ना तब बॉलिंग नहीं कराएगा, अदरवाइज आई थिंक बॉलिंग करा सकता है। अब देखो Alex Samuel, because Alex Samuel खेल रहा है तो मुझे लगता है कि लॉजिकली इन तीन को टॉप थ्री में खेलना चाहिए, बिकॉज एलेक्स सैमुअल ये टू डाउन ही बैट्समैन है। इनका ज़्यादातर रिकॉर्ड्स टी ट्वेंटी और टी टेन देखोगे तो टू डाउन है, तो यहाँ पे हो सकता है कि एलेक्स सैमुअल को ओपनिंग भेज के साइमन हार्पर को थ्री टू डाउन भेज दे, बट ये लॉजिकली अच्छा नहीं होगा। एलेक्स सैमुअल को लॉजिकली मुझे लगता है कि टू डाउन खेलना चाहिए। पंद्रह मैच चौदह इनिंग्स में वन नाइन्टी सेवन रन, चौदह का एवरेज। फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग तो ट्राई कर सकते हो एंड सेकंड इनिंग्स में आई थिंक आप रोटेट कर सकते हो, अगर स्पेशली अगर ये टू डाउन खेलते तो मतलब नहीं बनता लेने का, ठीक है। डीन ब्राउन अब बहुत हार्ड हिटर बैट्समैन है। अब देखो फर्स्ट इनिंग्स अगर टीम बैटिंग कर रहा है और हुआ कि पाँच छः ओवर के बाद विकेट गिरा तो डीन ब्राउन के ना सीधा प्रमोट करके ये इवन लिंडो जेम्स के भी ऊपर भेज सकते हैं। बहुत अटैकिंग खेलते हैं, लास्ट सीजन इनका अच्छा था, फर्स्ट सीजन अच्छा नहीं था। एक सौ पचहत्तर रन है, तेरह का एवरेज है, बट एवरेज पे मत जाना, बहुत अटैकिंग खेलता है, मतलब हर बॉल में घुमाता है ऐसे प्लेयर। तीस ओवर में सात विकेट, थोड़े हिट एंड मिस है। एंड इवन जब विकेट लेते हैं ना गुच्छे में लेते हैं, मतलब दो तीन विकेट निकाल लेते हैं एक ही मैच में अगर विकेट निकालते हैं, अदरवाइज बहुत ही ज़्यादा इनकंसिस्टेंट प्लेयर है डीन ब्राउन। सेलरॉय विलियम्स मैं ना प्रेफर करूंगा ओवर डीन ब्राउन ब्राउन गैस आप सेलरॉन विलियम्स को। देखो जनता नहीं करेगा, जनता जा रहा है डीन ब्राउन के साथ, बट मैं प्रेफर करूंगा सेलरॉय विलियम्स पहले रखो, फिर बिकॉज ये टीम अगर आपको लगता है कि डोमिनेट करेगा एंड स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है टीम का तो डीन ब्राउन को ले लो, इवन बैटिंग फर्स्ट में भी ले सकते हो, हार्ड हिटर प्लेयर है। बट सिलरॉय विलियम्स मेरे टीम का आगे पिक होगा बिकॉज अठारह मैच सात इनिंग्स चौवालीस रन तैंतीस ओवर में अठारह विकेट, स्पेशली लेग स्पिन करा लेता है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो मेरी टीम का एक मस्ट मस्ट पिक हो जाता है सेलरॉय विलियम्स। स्पेशली अगर देखते हो ओपोनेंट में ज़्यादातर बैट्समैन अगर हम लोग देखते हैं राइट हैंडेड बैट्समैन है, right medium right handed, Kieron Cottoy को छोड़ दो, रेस्ट कैस्टिक विलियम्स, डोनाल्ड लेस्पेस सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर केरन कोटोय आउट हो गया तो सेलरॉय विलियम्स को गाइस मतलब वो होता है ना स्पेस खुल जाएगा जहाँ पे इनको विकेट मिलने के आसार बढ़ जाते हैं। फिर कोडी हॉर्न जो हार्ड हिटर है, सात इनिंग्स में अट्ठावन रन है, right handed batsman. D Tony right handed batsman, right medium, छः में चार इनिंग्स में बावन रन, रिस्की होगा लेना, डिफेंशियल ट्राई करना है तो दोनों को ट्राई कर सकते हो। रयान विलियम्स सोलह मैच में केवल बारह ओवर डाला, तो गाइस अगर आप देखोगे इंपैक्ट कितना डाल सकता है ये अपनी टीम में, तो मुझे लगता है कि हर मैच में तो ये ओवर कंप्लीट नहीं करा रहा है, इवन मैच से ये ओवर कम है तो शायद ये ओवर ज़्यादा ना डाले। जेड मैथ्यूज होते हैं छः मैच में तीन over zero wicket, right handed batsman, right arm first. Luke Wilson मुझे नहीं लगता आपको लेना चाहिए, राइट आर्म ऑफ स्पिन करा लेता है, एक ही मैच में एक ही ओवर डाला था। M Edwards right handed batsman leg spin करते हैं, मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा स्पिनर्स एक साथ टीम खिलाएगा बिकॉज ग्रेव्स हो जाते हैं, सैमन हुपर हो जाता है, सेलरॉन विलियम्स हो जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा स्पिनर्स हैं इनके पास। एंड आर पी आर ये खेलने से भी खेल सकता है मिडल ऑर्डर में। और कैसे आर पी आर ना जब स्टार्ट किया था टी टेन, मतलब फर्स्ट सीजन में अगर चले जाते हो तो एज अ ओपनर स्टार्ट किया था, तो हो सकता है ये भी ओपन करे। तो मेरे टीम में क्या होगा, ऊपर और ग्रेप्स ओपन करेंगे ऐसा मेरा मानना है। Lindo James one down, two down हो गया एलेक्स सैमुअल, तीन चार प्लेयर हो गया इनका टॉप के फोर, पांचवा होगा डीन ब्राउन। अब डीन ब्राउन को विकेट अगर नहीं गिरे फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग कर रहा है तो गाइस हो सकता है कि हार्ड हिटिंग के लिए ऊपर भी भेजे। पांचवा बैट्समैन होगा डीन ब्राउन, सिक्स्थ होगा सेलरॉय विलियम्स, सेवेंथ होगा कोडी, आठवां होगा टॉनी विलियम्स होंगे नौवा, जेड होगा दस और ग्यारह होगा ल्यूक विलियम्स। तो यहाँ से अगर आप हमको देखते हैं गाइस टीम का बैलेंस तो कौन कौन बॉलिंग करेगा, Shamon, D Greaves and guys Dean Brown वो बॉलिंग करेंगे, ये तीन हो चुका है। डीन ब्राउन गाइस आपको डेथ भी करते हुए दिखेंगे कभी कभार, अगर मार खा गया तो बात अलग, अदरवाइज डेथ कराता है। तीन बॉलर हो गया, सेलरॉय विलियम्स चौथा बॉलर होगा एंड पांचवा बॉलर गाइस कभी कभार लिंडो जेम्स और रायन विलियम्स, ये इनमें से कोई एक डालेगा पांचवा एज अ पांचवा बॉलर, ठीक है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में आता हूँ, उसका आगे गाइस वीडियो पॉज करके प्लीज़ यार लाइक कर देना, मेहनत बहुत लगता है, इतना ज़्यादा डाटा इतना ज़्यादा रिसर्च आप लोग के लिए लाता हूँ तो जरूर एक लाइक तो बनता है। एंड गाइस चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन हो जाना आफ्टर टॉस अपडेट्स के लिए। फिलहाल बीजीआर देखो 115 पे पाँच विकेट 109 रन तक पहुंच पाया था डीवी। ये गाइस लास्ट ईयर का एक हेड टू हेड हुआ था, उसका मैं बता रहा हूँ। उसमें क्या किया था, कॉटोई ने ना अचानक से बावन किया था, मोस्टली सत्ताईस बॉल में या सत्रह बॉल में बावन रन किया था कैरन कॉटोई, जो गाइस वन साइडेड कर दिया था। एंड गाइस इस पिच में अगर देखते हो जो पिच है इसमें एवरेज स्कोर ना मेरे हिसाब से 90 और 90 से 100 के बीच रहेगा। 90 रन मैंने फिलहाल लिखा हूँ लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स कैलकुलेट करके, बट 90 से 100 के बीच होगा एवरेज स्कोर। अर्नस वाले ग्राउंड में सभी सेम ग्राउंड पे खेला जा रहा है। 100 के ऊपर होगा तो चेजिंग मुश्किल, 100 के नीचे होगा तो चेजेबल। 11 बजे से मैच स्टार्ट होगा, मैं आपको पौने ग्यारह के अंदर फाइनल अपडेट टेलीग्राम पे दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन भी हो जाना गाइस आप लोग। तो हेड टू हेड में क्या हुआ था और कुछ देख लेते हैं। डेलपेज का तीन विकेट था, जेड प्रोविडेंस का दो विकेट था, किमाली का एक विकेट था। देखो सात विकेट लॉस किया था, एक सौ नौ तक पहुंच पाया था। यहाँ से ग्रेव्स का एक विकेट था एंड बीस रन था डीवी से। डीन ब्राउन एंड सेलरॉय विलियम्स दोनों का एक विकेट था। देखो सेलरॉय विलियम्स यहाँ पे भी एक विकेट निकालते हुए दिख रहे हैं गाइस, ठीक है। एंड डीन ब्राउन आपको डेथ भी कराते हुए दिखेंगे, ये भी ध्यान देना। analysis में मैं आता हूँ, DV batting look is looking good. मुझे लगता है ना डीवी का बैटिंग बहुत अच्छा है, बीजीआर का बॉलिंग अच्छा है, तो फाइट क्या होगा, मैं प्रेफर करूँगा अगर मैं डीवीयू हूँ, जो भी टीम हूँ, मैं प्रेफर करूँगा बॉलिंग लेने को। अगर अगर डीवीई, ये जो है डीवीई, मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ कौन सा टीम है, डीवीई, हाँ ये वाला है डीवीई, ठीक है, शैमन ऊपर वाला। तो ये अगर बॉलिंग फर्स्ट करता है तो इनका जो बॉलर्स है ना वो अगर कम रन पे, मतलब नब्बे के बीच में इनको आउट कर देता है तो शायद वो लोग रोटेट करते हुए भी जीत जाए, बिकॉज इनका जो है ना इनका बॉलिंग अच्छा है, बट बैटिंग अगर देखोगे specially Arnold Thomas, Wayne Harper, Kieron Cottoy, Wayne Harper को छोड़ दो, रेस्ट कोई भी बड़ा स्कोर करने वाला नहीं है। सॉरी कैरन कोटाई को छोड़ के कोई भी बड़े स्कोर, मतलब जो स्टार्टिंग होता है ना उसको एक्सेलरेट करके एंड तक फिनिश करना, वो नहीं है इनके पास। बट इनके पास बॉलिंग अच्छा खासा है, कैसी विलियम्स है इनके पास, कैरन कोटोय है इनके पास, डोनाल्ड डेस्पेच है, लास्ट ईयर का फाइंड, किमाली विलियम्स एक विकेट टेकर है, इवन जेट प्रोविडेंस भी तंग कर सकते हैं बॉलर्स को। तो ये टीम का बॉलिंग अच्छा है बट इनका बैटिंग थोड़ा वीक है, तो इसी हिसाब से आप टीम भी बनाना टॉस के ऊपर डिपेंड करके। मैं आपको आफ्टर टॉस अपडेट भी टेलीग्राम पे दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन हो जाना। फिलहाल कैप्टन चॉइसेस कौन कौन है, डेरन ग्रिप्स मेरे हिसाब से ना डिफॉल्ट है एंड सही चॉइस है, इनसे कोई मतलब आप बकवास नहीं कर सकते।
एस ऊपर अच्छे वाइस कैप्टन ऑप्शन है, स्पेशली अगर बैटिंग ओपन करते हैं तो ये मैं आपको आपको आफ्टर टॉस ही बता पाऊंगा ये ओपन करेंगे या नहीं करेंगे। तो आप टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन हो जाना। केस्ट्रिक विलियम्स जनता शायद बाद में जाए, बट इनका परफॉर्मेंस ना बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था, मतलब एक आधा विकेट शायद निकाल ले और बैटिंग से हार्ड हिट कर सकते, तो डिफरेंशियल लेना, बट स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की होते हैं। कैरन कॉटो एक ज़बरदस्त डिफरेंशियल चॉइस है, मैं नहीं बोल सकता कि ये कितने ओवर डालेंगे, अगर दो ओवर डालेगा तो सबसे अच्छा वाइस कैप्टन कैप्टन ऑप्शन भी हो जाएगा गाइस। अगर बॉलिंग नहीं कराता है स्टिल बैटिंग से इनका रिकॉर्ड हेड टू हेड में बहुत अच्छा है। फिलहाल जो मैंने टीम क्रिएट किया उसमें वाइस कैप्टन ऊपर है, मेरा सेफ है बिकॉज ओपनिंग कर रहा है मेरे हिसाब से। कैप्टन है डी ग्रिप्स, मैंने टू डाउन एलेक्स सैमुअल को लिया, वन डाउन को मैंने लिया लिंडो जेम्स को, तो मुझे लगता है ये टीम विन करेगा। इनका टॉप के फोर हो चुका है मेरे पास। डीन ब्राउन आपको डेथ करते हुए दिखेंगे एंड गाइस साथ ही साथ हार्ड हिटर बैट्समैन है, थ्री डाउन खेलता है। से सॉरी गाइस माफ़ करना, एस विलियम्स, सॉरी हाँ ये रहा एस विलियम्स, एस विलियम्स को हम लोग ट्राई कर लेंगे। डी मार्टिन मस्ट मस्ट पिक है, ज़बरदस्त चॉइस था लास्ट ईयर, मैं आपको आऊँगा इनके पास। फिलहाल ये दो मेरे टीम का पिक हुआ, के सॉरी माफ़ करना, के विलियम्स है हमारे पास, हमारे पास है कैरन कॉटॉय, वैन हार्पर मैंने ले लिया एंड अर्नल थॉमस। जनता ने वैन हार्पर को नहीं लिया, बट मुझे लगता है वैन हार्पर को एटलीस्ट ओपनिंग और शायद वन डाउन खेलते हुए दिखेंगे आप। एंड डी मार्टिन के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। डी मार्टिन, डी मार्टिन कहाँ गया, हाँ ये मोस्ट प्रोबेबली हम लोग डी मार्टिन के पास आ जाएंगे। फिलहाल मैंने शायद गलती किया और हाँ मैंने शायद डी मार्टिन का रिकॉर्ड आपको मिस कर दिया लिखने में। तो डी मार्टिन जो है ना ये टीम का मेन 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 बॉलर है गाइस, बहुत ज़्यादा अच्छा विकेट टेकर है। स्पेशली शुरू में अगर आप देखोगे अर्नल थॉमस अगर ओपनिंग करता है तो डी मार्टिन विकेट निकालेगा मोस्ट प्रोबेबली, ऐसा मुझे लग रहा है। एंड गाइस डी मार्टिन को आप मस्ट मस्ट ले लेना। मैं फिलहाल शायद रिकॉर्ड जब लिख रहा था तब मैं शायद डी मार्टिन का रिकॉर्ड लिखा था, बाद में शायद किसी कारण में क्रॉप हो चुका था, मुझे माफ़ कर देना, बट डी मार्टिन को आप जरूर ले लेना। मैं इनका रिकॉर्ड टेलीग्राम पे दे दूंगा क्या था record. After toss final update आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.